हेलो फ्रेंट्स मैं सबाफिरो शेक सबाइस किचन में आपका स्वागत है आज मैं बना रही हूं प्राउंस बुलाओ बहुत इस इंपल एंड क्विक इजी रेसिपी है अब जरू ट्राइ कीजिए और मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें तो आए आगे बनाते हैं प्राउंस पुलाओ इसके लिए हमें चाहिए 400 ग्राम चामल जिसे हमने भीगा करके रख लिया है 400 ग्रम छिलेवे प्राउंस इसा अच्छे से साफ करके लिए लिजिए दो लंबय में कटी हुई प्यास खड़े मसाले ले लेंगे एक टीस्पून जीरा का डीकलसा पेas talk निशन का पेस्ट हाफ डेस्पून गर्व मसाला पाउड़र एक टेबल इसपून धनिया पाउड़र अाधा कप तेल गरम कर लेंगे प्रेशा कुकर में इसमें अख्य मसाले हम हूं करके ले लेंगे मसाले भूंचुके हैं अभ हम इसमें प्याज आरेट कर देंगे और इसे लाल होने तके हम पका लेंगे इसे जलाना नहीं है, इसे लाल कर के लेना है बीच बीच में चलाते रहिए प्याज लाल हो चेकी हैं, अभ मसाले डाल देंगे अद्रकलसन का पेस्ट और बाकी जो हमने मसाले लिए तो वो मिला लिए है इसे धीमी आज़ पर हम तीन से पांच मिनट चलाते हुए भूल लेंगे ये देखें कि कितना अच्छा कलर आ रहा है कितने अच्छी खुश्बू आ रही है आप जरू ट्राइ कीजिए इसे दो कटियों हरी मेच मिला लीजिए और इसे अच्छे से चलाते रहें बीच बीच में मेरे चैनल को लाइक चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए अब हम इसमें टेस्ट के लिए चिकन मसाला एड़ कर देंगे चिकन मसाला पाउडर इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है पुलाओ में यह लीजिए मिला लिया हमने अब अब प्राउंस एड़ कर दीजिए इसमें और इससे अच्छे से चला लीजिए और हम प्राउंस के पकने तक यह इसे धीमी आज़ पर पका लेंगे यह लीजिए मिक्स कर दीजिए मसाला कितने अच्छे से भून चुका है देखिए बहुत अच्छे खुशबारी है आप इससे जरूर ट्राई कीजिए ट्राई करेंगे तब यह आपको स्वात का पता चलेगा अब इसे हम तीन से पांच मिनट कुकर का धकर उपर से धक कर प यह जाओ चाघ करनेंगे 죠 अलग कुछ इतना चांवल पक्ना के लिए पानी चाहिए चाघ कीजिए अर इससे अथ्या करे तीन चार सीटी पे पका लीजिए तो ये लिजी फूडीस फ्रेंड्स प्रांस पुलावन कर तैयार है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले और नीचे दिये के बेल आइकोन को प्रेस करें जिसे के आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन्स मिलती रहेंगी तैंक यू सो मच